तो गाइज आज देखने वाले हैं कि मेरे दरवाजे पे कौन कौन सा पेड़ पौधे लगे हुए हैं। बेसिकली बहुत सारे अभी थे और सब काट काट दिया गया है। अभी थोड़ा सफ़ाई कर दिया गया है दरवाजे का। तो जो भी बचे हुए हैं उसमें से आ, उसको देखते हैं। तो ये जो है ऐसे थोड़ा दूर से ऐसे दिखता है। और यहाँ पे सबसे पहले देखें तो वो बगल में एलोवेरा का पौधा लगा हुआ है। और ये है छोटा छोटा ट्रैक्टर है। बेसिकली क्या है कि जहाँ जगह नहीं होता है और उसको अगर जुताई करना होता है उस जगह को तो उसका यूज़ करते हैं। और ये है आ, ये गुलाब का फूल है। और यहाँ पे और ये चमेली का फूल यहाँ पर लगा हुआ है और इसको थोड़ा काट दिया गया है। गुलाब का फूल भी बहुत थोड़ा वैसे था, थोड़ा ज़्यादा जगह ले रहा था तो उसको काट के छोटा कर दिया गया। चमेली के पौधे को भी काट के छोटा कर दिया गया है। और ये अमरूद है जो अभी कुछ तोड़ लिया गया है और कुछ बचा हुआ है इसमें से। तो इसमें से इस इसमें जो है बहुत मीठे मीठे अमरूद लगते हैं। ये आ, एक यहाँ भी है अमरूद का पेड़ और ये गुलायची का पेड़ है और फिर ये एक अनार का भी यहाँ पे पेड़ है वहाँ पे। वो पिताजी हैं वो दाढ़ी बनवा रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ फाइनली यहाँ पे है ये सेम का यहाँ पे लगा हुआ है पौधा। इसमें बहुत सारा सेम फरा फरा हुआ है और हम लोग इसको तोड़ रहे हैं यहाँ पे। तो आ, ये बेसिकली क्या है इसमें कोई भी खाद उद नहीं डाला गया है अपने आप ये हुआ है। तो इसमें ये नेचुरल है ये मतलब कि इसमें इसको खाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ये विदाउट एनी खाद का ये हुआ है यहाँ पे। और इसको देखा जाए तो देखने से लगेगा कि इसमें बहुत सारा खाद डाला गया है और बहुत एकदम जैसे कि बहुत हरा हरा की वजह से काला हो गया। तो ये आ, इस इसको आज हम लोग बनाएँगे इसको खाएँगे। आ, बहुत अच्छा लगता है इसको अगर भून के बनाया जाता है तो। इसके बेसिकली क्या है कि इसके अंदर जो है परवल का भी आ, पौधा है। परवल भी इसमें है जब उसका टाइम आएगा तो वो बहुत अच्छा फरता है। तो ये है आज का वीडियो।